आज की excel की क्लास नंबर तीन होने वाली है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको excel के अंदर discount sheet बनाना सिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम excel को ओपन कर लेते हैं और आज हम इसमें discount sheet बनाना सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो टाइटल है वो हमें ऐड करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले रेंज कर देंगे सेलेक्ट इस तरीके से और इसके बाद से इसको कर देंगे मर्ज एंड सेंटर और डबल क्लिक करके इसमें अब हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया discount sheet और इसके बाद से हमें क्या करना है, एक बार पहले बाहर क्लिक करना है, उसके बाद से इसको सेलेक्ट करके यहाँ से हम इसका साइज़ इंक्रीज़ कर सकते हैं और इसका फ़ॉन्ट भी हम यहाँ से चेंज कर देते हैं। तो यहाँ से हमने इसका साइज़ भी एडजस्ट कर लिया। अब इसके अंदर सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसकी जो हेडिंग्स होती है तो वो हमें टाइप करनी है। तो मैंने पहले से इसके अंदर टाइप कर रखा है, तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा और अपनी मेन शीट के ऊपर यहाँ से इसको पेस्ट कर देंगे। और जो कॉलम की विड्थ है, देखिए इसमें कॉलम की विड्थ काफ़ी कम है, तो यहाँ पे क्लिक करके इसकी विड्थ को हम सेट कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना होगा, डबल क्लिक करना होगा। तो डबल क्लिक करके आप इसका जो विड्थ है वो इसमें सेट कर सकते हैं। और अगर इसको मूव करना है तो सिंपली सेलेक्ट करके इसके बॉर्डर से आप इसको इस तरीके से मूव भी कर सकते हैं। तो अब मुझे यहाँ पे बनाना है इसमें सीरियल नंबर। तो ये हमने पहले भी देखा था, पहले यहाँ से हमने वन लिखा था, फिर टू लिखा था और इसको ड्रैग करेंगे तो यहाँ तक मैं इसको ड्रैग कर लेता हूँ। और अगर आपने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी है तो आप चैनल पर जाकर के वीडियोस देख सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोस का लिंक दे दूंगा और आई बटन पे भी मैं वो वीडियो डाल दूंगा, तब वहाँ से जा कर के उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करना है, यहाँ पर मुझे नेम ऐड करने हैं। तो यहाँ पे नेम आप अपने अकॉर्डिंग पर्सन के नेम कुछ भी टाइप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे मैंने इसमें ऑलरेडी इसमें सीरीज़ बना रखी है, तो इसको मैं यहाँ से क्लिक करके ड्रैग कर दूँगा। और अब यहाँ से हमें ऐड करने हैं इसके अंदर आइटम नेम, तो ये भी मैंने इसमें टाइप कर रखा ऑलरेडी। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, जो आइटम नेम है यहाँ से इसको मैं कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर जाके इसको पेस्ट कर दूँगा इस तरीके से। तो आप चाहें तो इसको टाइप भी करके सकते हैं, मैंने पहले से इसको टाइप करके रखा था ताकि टाइम वेस्ट ना हो। अब यहाँ पे मैं सबसे पहले इसमें देखिए करना क्या है, इसमें हमें डालना है इसका प्राइस, जो इसका रेट होगा। जैसे यहाँ पे माउस लिखा था हमने, तो माउस का जो रेट होगा वो हमें यहाँ पे लिखना है। तो माउस का रेट मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया फाइव हंड्रेड। तो ऐसे यहाँ पे क्या करना है, हमें हर एक आइटम का इसमें प्राइस एडजस्ट करना है। यहाँ मैंने एलईडी लाइट का टू फिफ्टी कर दिया, पेन ड्राइव का एट हंड्रेड कर दिया और सीडी मैंने यहाँ पे कर दिया टू फिफ्टी। और यहाँ पर करेंगे इसे क्वांटिटी, मतलब कितने पीस है इसके। तो जो पाँच सौ वाला माउस है उसके टू पीस है, इसके फाइव पीस है। तो ये हमें इस तरीके से टाइप करना है, इसके फाइव पीस है, इसके थ्री पीस है। अब यहाँ पे मैं निकालना है इसका अमाउंट। तो अमाउंट हम कैसे निकाल सकते हैं, अगर एक का प्राइस यहाँ पे फाइव हंड्रेड है, दो का प्राइस इसमें थाउजेंड होगा, तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई करने के लिए सबसे पहले हमें इक्वल कर देना है और पाँच सौ को सेलेक्ट करना है और मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे टू पे क्लिक करके और सिंपली यहाँ से इसको एंटर कर देंगे तो इसका यहाँ पे अमाउंट निकल के आ जाएगा।
अब हमें करना है क्या, यहाँ पर प्लस का आइकन लेकर के जाएंगे, फिर इसको यहाँ से क्लिक करके ड्रैग करेंगे, या फिर आप इसको यहाँ से डबल क्लिक भी कर सकते हैं। तो इसमें ड्रैग हो जाएगी वैल्यू हमारी। नेक्स्ट यहाँ पे आता है डिस्काउंट परसेंटेज। तो यहाँ पर हमें एक फॉर्मूला अप्लाई करना है जिसको हमने मार्कशीट में भी सीखा था। तो इफ़ का फॉर्मूला हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ से हम क्या करेंगे, इक्वल करेंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे इफ़, और उसके बाद से टैब को प्रेस करेंगे जिससे कि ये फॉर्मूला इस सेल में अप्लाई हो जाएगा। और इसके बाद से अमाउंट पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका आई सेवन, मतलब ये जो हमारा सेल है जिसमें हज़ार लिखा है, इस सेल का एड्रेस क्या है, आई सेवन। तो ये हमने यहाँ पे इसको सिलेक्ट किया। इसके बाद से हमने यहाँ पे लगाया ग्रेटर देन का सिंबल। ग्रेटर देन का मतलब क्या होता है, जो वैल्यू यहाँ पे हम टाइप करेंगे उससे बड़ा अमाउंट होना चाहिए। तो मैं चाहता हूँ डिस्काउंट हमें किसको देना है, मैं चाहता हूँ जिसको भी डिस्काउंट मिलेगा उसकी वैल्यू मुझे 2000 से ज़्यादा होगी तभी डिस्काउंट मिलेगा। तो सबसे पहले हमने इक्वल किया, इफ़ का फॉर्मूला अप्लाई किया और यहाँ पे इस सेल को सिलेक्ट किया और फिर यहाँ पे हमने लगाया ग्रेटर देन, मतलब क्या है कि 2000 से ज़्यादा अगर वैल्यूज़ होती है तो क्या करना है। और अगर क्या यहाँ पे फॉर्मूले में अगर हम देखेंगे, इसमें देखिए इसमें तीन सिंटैक्स नीचे दे रखे हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे आता है लॉजिकल टेस्ट, और यहाँ से मैंने लॉजिकल टेस्ट अप्लाई कर दिया है और जैसे मैं कॉमा लगाऊंगा तो यहाँ पे हम सेकंड वाले सिंटैक्स में आ जाएंगे। देखिए यहाँ पे अब आ रहा है कि अगर ये वैल्यू जो आपने इसमें लगाई है, अगर ये वैल्यू सही होगी तो हमें करना क्या है, तो कोटेशन में लिखेंगे 25% कि अगर ये वैल्यू क्या करेक्ट हो जाती है फॉर्मूले के अकॉर्डिंग तो हमें डिस्काउंट देना है 25% का। और जैसे मैं कॉमा लगाऊंगा तो ये सिंटैक्स भी कंप्लीट रहेगा। फिर हम थर्ड सिंटैक्स में आ गए, तो अगर ये वैल्यू अगर गलत होती है, इसमें लिखा है वैल्यू इफ़ फॉल्स, तो अगर वैल्यू गलत है तो यहाँ पे हमें डिस्काउंट देना ओनली 2% का, ब्रैकेट क्लोज करके सिंपली यहाँ से एंटर कर देना। अब देखिए यहाँ पे जो डिस्काउंट इसको मिला है उसको मिला ओनली 2% का। इसका रीज़न ये है कि यहाँ पे हमने जो फॉर्मूले में वैल्यू पास करी थी वो थी 2000, तो अगर यहाँ पे अगर 2000 होता तब इसको डिस्काउंट मिलता 25% का, तो यहाँ पे 2000 से वैल्यू कम है तो इसलिए इसको सिर्फ 2% का डिस्काउंट मिला है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस वैल्यू को ड्रैग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जिसने भी क्या है 2000 से ज़्यादा की शॉपिंग कर रखी होगी सिर्फ उसी को 25% का डिस्काउंट मिलेगा इसके अंदर। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट यहाँ पे आता है डिस्काउंट अमाउंट। तो ये हम कैसे निकाल सकते हैं डिस्काउंट अमाउंट के लिए, जितने का डिस्काउंट मिला है उतने परसेंट से अमाउंट को मल्टीप्लाई करना हमें सिंपली यहाँ से इक्वल करना है और यहाँ से अमाउंट को सिलेक्ट कर देना है और मल्टीप्लाई का सिंबल लगा के डिस्काउंट परसेंटेज पे क्लिक कर देना है, देन यहाँ से इसको एंटर कर देंगे। और इसके बाद से हम वैल्यू को इस तरीके से पकड़ के ड्रैग कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे excel में क्या होता है, एरर बन जाता है इस तरीके से। तो ये एरर हम कैसे हटा सकते हैं, सिंपली यहाँ से इस रेंज को सिलेक्ट करना है, फिर आपके पास जो आइकन आ रहा है सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से कर देंगे इसको इग्नोर एरर। तो ये हमारा एरर भी इसमें से हट जाएगा। लास्ट यहाँ पे आता है हमारा इसमें नेट अमाउंट। अब नेट अमाउंट का मतलब क्या होता है, जितना उसको पे करना है। तो ये हम कैसे निकालेंगे, पहले इक्वल करना है और जितने का अमाउंट है इसमें से माइनस करेंगे हम डिस्काउंट अमाउंट को। सिंपली यहाँ से इसको माइनस कर देना है, देन क्या करेंगे इसको एंटर। तो पहले यहाँ पे देखिए अमाउंट इसका था हज़ार रुपये, इसको पहले पे करने थे, फिर इसको दो परसेंट का डिस्काउंट मिल गया, मतलब कि बीस रुपये का डिस्काउंट मिला है। तो अब इसको इसमें से बीस को माइनस करेंगे तो अब इसको नौ सौ अस्सी रुपये पे करने हैं। तो इस तरीके से हम excel के अंदर discount sheet को बना सकते हैं। अब हमें करना है क्या, इसमें फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी है। तो इस रेंज को कर देंगे सिलेक्ट, जो कि इसकी हेडिंग है, और यहाँ से इसको हाईलाइट कर देंगे। और फिर यहाँ से हमें क्या करना है, बॉर्डर लगाना है, तो यहाँ से बॉर्डर लगा देंगे और यहाँ से अलाइनमेंट जो है वो सेंटर कर देंगे। तो वीडियो अगर पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में।
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.